नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube चैनल PFP में। आज हम Deepak Nitrite के बारे में बात करने वाले हैं। स्टॉक में रिसेंटली हमें अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली। स्टॉक 3000 से 1800 के आसपास आ गया था और अभी ये स्टॉक 2200 पर ट्रेड कर रहा है। नीचे के लेवल से अप्रॉक्सीमेटली 20% का जंप देखने को मिला है, लेकिन अब भी ये स्टॉक अपने ऑल टाइम हाई से 20-25% नीचे ही चल रहा है। तो ऐसे सिचुएशन में एज ए रिटेल इन्वेस्टर हमें क्या करना चाहिए? क्या स्टॉक का बॉटम बन चुका है, खरीदारी कर सकते हैं या फिर वेट करना चाहिए? बहुत कंफ्यूजन है। तो इन सभी चीज़ों के बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। सबसे पहले कंपनी के क्वार्टर थ्री के रिजल्ट्स पर नज़र डाल देते हैं। नेट सेल्स हमें 39% बढ़ता हुआ नजर आया ईयर ऑन ईयर बेसिस पे। नेट प्रॉफिट में 12% की बढ़ोतरी हुई है, एबिटा में भी 11% की बढ़ोतरी नजर आती है। अच्छी बात है, सेल्स प्रॉफिट ऊपर जा रहा है, लेकिन प्रॉब्लम यह है कि जिस प्रकार से सेल्स में तेज़ी आ रही है उस स्पीड से आपको प्रॉफिट बढ़ता हुआ नजर नहीं आता है। उसका सिंपल मतलब है कि मार्जिन्स में अच्छी खासी गिरावट देखने को मिली है, जो कि ज़्यादातर कंपनी के साथ सेम इशू फिलहाल हमें चलता हुआ नजर आता है। फंडामेंटल्स के बारे में बात करें, सेगमेंट ब्रेकअप के बारे में चर्चा करें तो फेनोलिक्स से 66.6% का रेवेन्यू है, परफॉर्मेंस प्रोडक्ट से 6.2%, fine and specialty chemical 11.5%, basic chemical 15.6% और अदर से 0.1%। ऑपरेटिंग प्रॉफिट ब्रेकअप के बारे में बात करें, फेनोलिक्स से 62.4% का ऑपरेटिंग प्रॉफिट ब्रेकअप है, fine and specialty chemical 17.1%, performance products 2.6%, basic chemical 17.7% और अदर से 0.2%। वर्टिकल्स के बारे में बात करें, अलग अलग वर्टिकल्स में और फोकस आपको कलर पर नजर आता है। 62% यहीं से है, एग्रो 22%, फ्यूल 9% और फार्मा 4%। तो मेजर कंट्रीब्यूशन कलर में है और एग्रो में आपको दिखाई पड़ता है। लोकेशन वाइज ब्रेकअप के बारे में बात करें, 70.8% का रेवेन्यू कंट्रीब्यूशन इंडिया से आता है, यूरोप से 13.4%, एशिया से 10.8% और यूएस से 4.4%। फंडामेंटल रेशियोज के बारे में बात करें, आरओई 33% है, आरओसी 37% है, जो कि अपने एवरेजेस से भी ज़्यादा है, तो बहुत अच्छे रिटर्न रेशियोज नजर आते हैं। नेट प्रॉफिट मार्जिन के बारे में बात करें, लेटेस्ट है 17.77%। लेटेस्ट से मतलब क्या है, एफ वाई ट्वेंटी वन का ये डेटा है। अभी फिलहाल मार्जिन्स में गिरावट देखने को मिली है, लेकिन कंपनी ने पिछले 5-7 सालों में ये प्रूव कर दिया है कि कंपनी सेल्स के साथ अपने मार्जिन्स को भी इंप्रूव कर सकती है और वो हमें क्लियरली पता चलता है क्योंकि 5 ईयर एवरेज 10% के आसपास का मार्जिन है, जो कि बढ़कर ऑलमोस्ट 18% होता हुआ नजर आया। तो जब सेल्स बढ़ते हैं और मार्जिन भी बढ़ते हैं तो प्रॉफिट आपको डबल स्पीड से बढ़ता हुआ नजर आता है, तो ऑफकोर्स बहुत अच्छी बात है।
एक और अच्छी बात यह है कि कंपनी का कर्जा कंटिन्यूसली कम होता जा रहा है। डेट टू इक्विटी फिलहाल 0.25 है, जो कि 5 ईयर एवरेज हमें 0.83 का दिखाई पड़ता है। तो क्लियरली पहले कर्जा साइजेबल अमाउंट में था, लेकिन ये कर्जा भी कम होता जा रहा है, तो ये भी अच्छी बात है। फाइनेंशियल ट्रेंड के बारे में बात करें तो आप देख पाएंगे रेवेन्यू में शानदार ग्रोथ यहाँ पर नजर आती है, प्रॉफिटेबिलिटी में उससे भी ज़्यादा ग्रोथ हुई है। रीज़न क्या है? सेल्स बढ़ा प्लस मार्जिन भी इंप्रूव हुए हैं। शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में बात करें, टोटल प्रमोटर होल्डिंग है 45.69%, जिसमें से कुछ प्लेज नहीं है। Mutual fund 6.6%, other DII 4%, FII 9%, retail category 34.73%, जिसमें से प्योर रिटेल जिसका इन्वेस्टमेंट 2 लाख या उससे कम के अमाउंट का होता है, तो ऑलमोस्ट 25% की हिस्सेदारी हमें रिटेल इन्वेस्टर्स के पास दिखाई पड़ती है, जो कि ऑफकोर्स इतनी अच्छी बात नहीं है। एनालिस्ट के रेटिंग के बारे में बात करें, 12 एनालिस्ट ने स्टॉक को कवर किया है, जिसमें से 75% का मानना है कि स्टॉक में खरीदारी करनी चाहिए। हायर साइड पे 37% का अपसाइड है, मीडियन है 18% का अपसाइड, लोअर साइड पे 24% की गिरावट बताई जा रही है। तो अप्रॉक्सीमेटली जिस लेवल पे, जिस लेवल से स्टॉक अभी फिलहाल रिसेंटली ऊपर आया है, उससे थोड़ा बहुत और नीचे 1700 के थोड़े बहुत नीचे के लेवल्स हमें यहाँ पर दिखाई पड़ते हैं एनालिस्ट के हिसाब से। तो ये लेवल्स आ सकते हैं, नहीं आ सकते, ये हम चार्ट पर भी डिस्कस करेंगे। 27,000 करोड़ की मार्केट कैप है, 2200 का लास्ट डेट प्राइस है, जो कि आज हमें 7% ऑलमोस्ट 8% भागता हुआ नजर आता है। 25 का पीई रेशियो है। वैल्यूएशन वाइज फिलहाल ये आपको बहुत ज़्यादा महंगा नजर नहीं आता, लेकिन एक्सट्रीमली चीप नहीं है, थोड़ा बहुत सस्ता हम कह सकते हैं, लेकिन अंडर वैल्यू तो नज़र नहीं आता है। स्टॉक के चार्ट पर हमें क्लियरली पता चलता है कि आज हमें जो तेज़ी नज़र आती है वॉल्यूम सपोर्टेड तेज़ी देखने को मिली है, अच्छे वॉल्यूम्स के साथ बाइंग होती हुई नजर आती है। आज के दिन स्टॉक अपने 200 डेज के ऊपर जाता हुआ नजर आया, यहाँ पर गिरावट देखने को मिली, यह लेवल टूट गया था, कुछ दिन इसके नीचे ट्रेड किया लेकिन वापस इसके ऊपर जाता हुआ नजर आया और आज उसके ऊपर क्लोजिंग भी दिखाई पड़ती है। 100 डेज के मूविंग एवरेज पर यहाँ पर क्लोजिंग देखने को मिली है, तो ओवरऑल आज के लिए अच्छी स्ट्रॉन्ग क्लोजिंग हमें यहाँ पर दिखाई पड़ती है। आरएसआई के बारे में बात करें, डेली आरएसआई 58.4 है, बहुत ही अच्छा मोमेंटम पिकअप होता हुआ नजर आया। वीकली चार्ट के बारे में बात करें तो वीकली चार्ट पर हमें नजर आएगा 50 वीक्स का मूविंग एवरेज हमें यहाँ पर टूटता हुआ नजर आया था, दो वीक उसके नीचे क्लोज किया, तीसरे वीक में एक बाउंस नजर आया और ये फोर्थ वीक है, यहाँ पर हमें बाउंस कंटिन्यू रहता हुआ नजर आता है और 50 वीक्स के मूविंग एवरेज के ऊपर जाता हुआ नजर आता है। ये वीक कंप्लीट नहीं हुआ है, इंट्रा वीक है, लेकिन तेजी दिखाई पड़ती है। वीकली आरएसआई 50.51 है, 40 का वीकली आरएसआई एक अच्छा सपोर्ट माना जाता है, यहाँ से एक बाउंस बैक हमें देखने को मिला है, 50 के आसपास वीकली आरएसआई जाता हुआ नजर आता है।
स्टॉक के चार्ट पर हमें तीन इंपॉर्टेंट लेवल्स नजर आते हैं। सबसे पहला ये 2400 का लेवल है जो कि कई बार रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिला। यहाँ पर ये रेजिस्टेंस की तरह देखने को मिला है, रिटेस्ट होकर ये आपको नीचे आता हुआ नजर आया। नेक्स्ट है 2000 का लेवल जो कि पहले रेजिस्टेंस था, उसके बाद सपोर्ट बन गया, तो ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट लेवल की तरह में नजर आता है। और तीसरा लेवल है 1750 के आसपास का जोन। तो हमने लास्ट जब Deepak Nitrite पे डिस्कशन किया था तब मैंने आपके साथ शेयर किया था कि स्टॉक में जिस प्रकार का सेटअप बन रहा है, यहाँ पर भी हमने शेयर किया था कि यहाँ पर गिरावट हो सकती है। मैंने पर्सनली 1750 का लेवल एक्सपेक्ट किया था। 1750 यानी ये जोन, यहाँ पर ये जो ब्लैक लाइन है ये सपोर्ट लिया था, इसीलिए मैंने ये लेवल एक्सपेक्ट किया था कि एक बार ऑलरेडी 2000 आ चुका है तो अभी चांसेस ये होते हैं यहाँ से भी एक बाउंस हो गया है तो अभी 2000 का लेवल वीक है और नेक्स्ट सपोर्ट डायरेक्टली 1750 का लेवल ही नजर आता है। लेकिन स्टॉक हमें 1800 से ही रिटर्न होता हुआ नजर आया, यहाँ पर वापस तेजी देखने को मिली है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो टॉप राइट कॉर्नर पे आपको लिंक मिल जाएगी, आप वो वीडियो देख सकते हैं। तो फिलहाल हमें सिचुएशन थोड़ी बहुत पॉजिटिव होती हुई नजर आती है। इसका जो रेंज था 1750 से 2000 के बीच में, ये रेंज अभी शिफ्ट होकर 2000 से करके 2400 तक शिफ्ट होता हुआ नजर आता है। तो काफ़ी लोग आज खुश हो चुके हैं, 7% की तेज़ी आई है। तो क्या अभी यहाँ पर सिर्फ बुलिशनेस आपको देखने को मिलेगी? तो देखिए सबका टाइम फ्रेम अलग होता है बुलिश और बियरिश कहने के लिए, लेकिन जो मैं वीडियोस बनाता हूं ज़्यादातर मेरी ऑडियंस कोई इंट्राडे करने वाली नहीं है। ज़्यादातर लोग यहां पर इन्वेस्ट करते हैं या फिर लंबे समय 1-2 साल 3 साल ऐसा टाइम फ्रेम लेके यहां पर खरीदारी करने के बारे में सोचते हैं। तो उस हिसाब से अब भी यहाँ पर ज़्यादा बुलिश होने के बारे में नहीं सोचना चाहिए, क्योंकि एक मेजर रेजिस्टेंस हमें नज़र आता है जो कि है 2400 का लेवल। ये लेवल पर आपको एक रेजिस्टेंस देखने को मिल सकता है और वापस स्टॉक में गिरावट देखने को मिल सकती है। स्टॉक फिलहाल हमें एक चैनल में ट्रेड करता हुआ नजर आता है। आप देख पाएंगे अपर साइड पे यहाँ पर ये रेजिस्टेंस लेकर नीचे आ जाता है, नीचे यहाँ पर सपोर्ट लेकर हमें ऊपर जाता हुआ नजर आता है। तो इस हिसाब से भी 2400 के आसपास की आपको ये रेजिस्टेंस नजर आता है। ये हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस भी है और ये चैनल वाइज का ट्रेंड भी हमें नजर आता है। तो 2400 का लेवल काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो हमारी स्ट्रैटेजी क्या रहेगी, अगर 2400 के ऊपर निकल जाता है तो क्लियरली हम यहाँ पर बुलिश हो सकते हैं और ये स्टॉक आपको 3000 तक क्या उससे भी ज़्यादा ऊपर जाता हुआ नजर आ सकता है, तो हम बुलिश हो जाएंगे। लेकिन अगर ये 2400 का लेवल नहीं टूटता है तो दो चीज़ें हो सकती है, या तो ये 2000 से करके 2400 यहाँ पर थोड़ा वॉलेटाइल हो जाएगा, या फिर ये स्टॉक वापस हमें नीचे आता हुआ नजर आ सकता है। तो मेरे हिसाब से कंफर्मेशन का वेट करना चाहिए। अगर आप शॉर्ट टर्म मिड टर्म के बारे में बात कर रहे हैं तो, तो 2400 के ऊपर ही काम करने के बारे में सोचना चाहिए, क्योंकि ट्रेंड वहीं पर आपको स्ट्रांग नजर आएगा। और अगर बात करें लॉन्ग टर्म के बारे में तो ऑफकोर्स वॉच लिस्ट पे तो रख ही सकते हैं। तो यहाँ पर लॉन्ग टर्म के लिए भी ऑलरेडी 2000 पे तो हमने यहाँ पर खरीदारी की थी। फिलहाल तो मैं 1750 का वेट करा था, वो लेवल तो नहीं आया, पहले ही यहाँ पर रिवर्स हो चुका है। तो मेरी स्ट्रेटेजी ये है कि अगर ये 2400 के ऊपर निकलता है तो यहाँ पर मैं खरीदारी करना पसंद करूंगा या फिर वेट करूंगा जब ये नीचे आएगा, वापस 1750 के आसपास आएगा तो मैं यहाँ पर खरीदारी के बारे में सोचूंगा। डिपेंडिंग कि प्राइस एक्शन कैसा बनता है, क्या कोई पैटर्न बनता है, उस हिसाब से बाकी का सोचेंगे। फिलहाल तो यहाँ पर 2400 जब तक नहीं टूटता है तब तक वेट एंड वॉच करना ही मेरे हिसाब से बेहतर रहेगा। कंपनी के पॉजिटिव्स के बारे में बात करें तो कंपनी के फंडामेंटल्स बहुत बहुत अच्छे हैं जो कि आपको इंप्रूव होते हुए भी नजर आते हैं। हमने फंडामेंटल रेशियोज देखे, मार्जिन भी इंप्रूव हो रहे हैं और कर्जा भी कम हो रहा है। ग्रोथ भी कंपनी में बहुत अच्छी देखने को मिली है और मोस्ट ऑफ द एनालिस्ट हमें बुलिश नजर आते हैं। नेगेटिव्स के बारे में बात करें, टेक्निकल्स अब भी वीक हैं। अभी फिलहाल जो तेजी आई है वीकनेस कम हो गई है, नो डाउट 200 डेज के मूविंग एवरेज के ऊपर भी आज हमें स्टॉक जाता हुआ नजर आया, लेकिन जो चैनल में ये स्टॉक ट्रेड कर रहा है उस हिसाब से अब भी यहाँ पर हमें बियरिशनेस ज़्यादा नजर आती है on the longer time frame. एकदम से जो 2-3 दिन ट्रेड करने वाले होते हैं उनके लिए तो ये स्टॉक पॉजिटिव हो चुका है, उसमें कोई डाउट नहीं है। F I I D I I का स्टेक हमें कम होता हुआ नजर आता है, दोनों का स्टेक कम हो रहा है और रिटेलर्स का स्टेक बढ़ता ही जा रहा है। पिछले एक क्वार्टर में 22% से जंप होकर 24-25 के आसपास हमें जाता हुआ नजर आया। तो ऑफकोर्स ये इतना अच्छी बात नहीं है क्योंकि स्टॉक मार्केट में मेजॉरिटी कभी कमा नहीं सकता है, कुछ ही लोग यहाँ पर कमा पाएंगे और रिटेल इन्वेस्टर इतने ज़्यादा यहाँ पर एंटर हो चुके हैं तो एक कंसर्न हो जाता है। मार्जिन्स भी फिलहाल हमें कंपनी के नीचे जाते हुए नजर आते हैं, ये नेगेटिव फिलहाल सभी स्टॉक्स में आपको दिखाई पड़ता है। तो ऐसे सिचुएशन में करना क्या चाहिए, शॉर्ट टर्म और मिड टर्म के लिए मेरे हिसाब से तो वीक है, 2400 के ऊपर ही यहाँ पर हमें एक स्ट्रॉन्ग ट्रेंड देखने को मिलेगा। और लॉन्ग टर्म के बारे में बात करें तो खरीदारी कर सकते हैं। स्ट्रैटेजी क्या है ये हमने चार्ट्स पर ऑलरेडी डिस्कस कर दी है। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आता है, आपके इन्वेस्टमेंट ट्रेडिंग डिसीजन में आपको ये मदद करता है। Thank you, stay happy, happy investing.